तीखी चटपटी करारी आज हम बनाने जा रहे हैं मस्त सी katori chaat. बहुत ही चटपटी, बड़ी ही मज़ेदार बनती है, आपको बहुत पसंद आएगी। कोई भी त्योहार हो या घर में छोटी मोटी पार्टी हो या वीकेंड हो तो आप इसे ज़रूर से बनाइए। चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले कटोरियों के लिए आटा लगाएंगे तो यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया है, जिसमें हम थोड़ा सा नमक, लगभग आधा छोटा चम्मच नमक का डाल देंगे। एक चम्मच अजवाइन का ऐसे क्रश करके डालेंगे। अब इसमें मोइन के लिए घी डालेंगे तो यहाँ पर चार से पाँच चम्मच मैं पिघला हुआ घी डाल रही हूँ और उसके बाद हम इसे मिक्स कर देंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, इससे जो हमारी कटोरियाँ बनेंगी वो काफ़ी खस्ता बनेंगी। तो देखिए ये इस तरीके से शेप ले रहा है, हम बांध रहे हैं तो बंध रहा है, इसका मतलब जो मोइन है वो अच्छे से लग गया है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे। कटोरियों का जो आटा हमें लगाना है वो सेमी सॉफ्ट लगाकर तैयार करना है। तो देखिए आटा हमने लगा दिया है, इसे ढक देंगे, 15-20 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम यहाँ पर फिलिंग देख लेते हैं। फिलिंग के लिए मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्चें, एक टमाटर, एक उबला हुआ आलू, एक कटा हुआ प्याज और साथ ही एक कप मैंने यहाँ पर उबले हुए काले चने ले लिए हैं। नमक डालकर इन्हें उबाल लिया है मैंने और 2-3 घंटे के लिए भिगो दिया था। मसालों में डाल देंगे नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और साथ ही डाल देंगे धनिया भी। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें बूंदी भी डाल सकते हैं, चाहे तो इसमें स्प्राउट्स भी डाल सकते हैं, आप इन कटोरियों में आलू टिक्की भी डाल सकते हैं, दही बड़ा भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। देखिए सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं और फिलिंग हमारी तैयार है। आगे बढ़ते हैं। एक बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ दही, ये एक कप दही है और इसमें दो से तीन चम्मच पिसी हुई चीनी डाल देंगे। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। पानी की ज़रूरत अगर आपको लगती है तो वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप पानी डालकर इसे मिक्स करें और एकदम इसे स्मूथ बना लें। इसके बाद देखिए आटा जो हमने सेट करने के लिए रखा था बढ़िया सेट हो गया है। आटे की छोटी सी लोई मैंने बनाई है, यानी कि पूड़ी से थोड़ी बड़ी लोई बनाएंगे और इसे एकदम पतला हम बेलेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, ध्यान रखिएगा। पतला सा हम इसे बेलकर तैयार करेंगे। एक बार मैं आपको इसकी थिकनेस जो है वो दिखा देती हूँ। ये देखिए इतना हमें पतला इसे बेलना है।
अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से फोक से इसमें छेद कर देंगे ताकि जब हम इसे तले तो ये फूले नहीं। अब क्योंकि ये katori chaat है तो कोई भी कटोरी जो भी आपके घर में है वो ले लीजिए, पीछे से थोड़ा सा तेल लगाइए ताकि जब हम इस कटोरी को बाहर निकाले तलते टाइम तो वो अच्छे से निकल जाए। और देखिए इस तरीके से हम जो ये हमने पूड़ी बेल कर तैयार की है वो इसे कटोरी के ऊपर इस तरीके से हम चिपका देंगे। देखिए बहुत ही आसानी से चिपक जाती है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बस आप ऐसे घुमाते जाइए और अच्छे से इसे चिपका दीजिए। अब क्योंकि हमने इसे ऐसे प्रेस करते हुए चिपकाया है तो थोड़ा सा और हम इसमें छेद कर देते हैं ताकि ये तेल में जब जाए तब फूले ना, तो हर तरफ से हम इसे इस तरीके से छेद कर देंगे। अब तेल जो है वो हमने मीडियम गरम किया हुआ है, ध्यान रखिएगा तेल मीडियम गरम होना चाहिए। और जब तक एक कलर ना पकड़ ले ये कटोरी तब तक हम जो स्टील वाली कटोरी है हमारी उसे बाहर नहीं निकालेंगे, ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही इसका हल्का गोल्डन सा कलर हो जाएगा, बहुत हल्के हाथों से इसे बाहर निकालिए, तेल को वापस डाल देंगे, कटोरी को बाहर निकाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा और सिकने देंगे ताकि जो बीच का पार्ट है वो भी सिक जाए। जैसे ये हल्की गोल्डन हो जाएगी हम इसे बाहर निकाल देंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस इसे बाहर निकाल देते हैं। और लीजिए हमारी कटोरियाँ जो है Crispy Crispy कटोरियाँ बनकर तैयार है। जो फिलिंग हमने बनाई थी आलू और चने की वो मैं इसमें डाल रही हूँ। ऊपर से मीठा मीठा दही जो हमने फेंट कर रखा था वो भी डाल दिया है। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने बनाई है हरे धनिए की चटनी, जितनी मर्ज़ी उतना डालिए। और यहाँ आ गई खजूर और इमली की खट्टी मीठी चटनी, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर ऊपर से छिड़केंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर अनार के दाने लिए हैं और जो बारीक वाले सेव होते हैं ना, जो चाट में डालते हैं नायलॉन सेव, वो मैंने ऊपर से डाल दिए हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।